दिल्ली हाई कोर्ट ने सोमवार यानी बारह अगस्त को पूर्व आईएएस प्रोबेशनर pooja khedkar की गिरफ्तारी पर इक्कीस अगस्त तक रोक लगा दी। अग्रिम जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने pooja khedkar को गिरफ्तारी से अंतरिम संरक्षण प्रदान किया। पूजा पर धोखाधड़ी करने के साथ साथ ओ बी सी और विकलांगता कोटे का गलत तरीके से लाभ उठाने का आरोप है। दिल्ली हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति सुब्रमण्यम प्रसाद ने pooja khedkar की अग्रिम जमानत याचिका पर दिल्ली पुलिस के साथ साथ यू पी एस सी को भी नोटिस जारी किया और उनसे जवाब दाखिल करने को कहा है। न्यायमूर्ति प्रसाद ने कहा कि मौजूदा मामले के तथ्यों को देखते हुए अदालत का मानना है कि याचिकाकर्ता को सुनवाई की अगली तारीख तक गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए। अब अदालत ने मामले की अगली सुनवाई इक्कीस अगस्त तय की है। दरअसल pooja khedkar ने आरक्षण लाभ पाने के लिए यू पी एस सी सिविल सेवा परीक्षा दो हज़ार बाईस के लिए अपने आवेदन में गलत जानकारी दी थी। इकतीस जुलाई को यू पी एस सी ने khedkar की उम्मीदवारी रद्द कर दी और उन्हें भविष्य में भी इस तरह की परीक्षाओं से वंचित कर दिया। इस मामले में एक अगस्त को दिल्ली की एक सत्र अदालत ने उन्हें अग्रिम जमानत देने से इनकार कर दिया और कहा कि उनके खिलाफ गंभीर आरोप हैं जिनकी गहन जांच जरूरी है। pooja khedkar ने सत्र अदालत का दरवाजा खटखटाया था और कहा था कि उन्हें गिरफ्तारी का तत्काल खतरा है।